हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम Uttar pradesh pcsj 2018 का जो GS का पेपर था उसको सॉल्व करेंगे, क्योंकि यह इस बात का अंदाज़ा लगाने में आपके लिए आसान होगा इससे कि इस बार के पेपर का पैटर्न क्या हो सकता है और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं GS के लिहाज से। चूँकि सिलेबस में तो परिवर्तन हुआ है कुछ और कुछ नए एक्ट शामिल किए गए हैं, लेकिन उसके अलावा भी जो हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, करंट अफेयर्स है, इनसे संबंधित प्रश्न किस प्रकार के पूछे जा सकते हैं, तो आपको इस बात का निर्धारण करने में और उसी हिसाब से अपनी स्टडी की जो रणनीति है उसको तैयार करने में आपको सहायता मिलेगी। तो आपको इस प्रश्न को ज़रूर हल करना चाहिए। इस पूरे पेपर को आपको देखना चाहिए कि किस प्रकार के प्रश्न पिछली बार पूछे गए थे और किस पैटर्न में प्रश्न पूछे गए थे और आपको क्या अब पढ़ना है। तो इसी क्रम में हम देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। तो दोस्तों, इस प्रकार के और भी वीडियो आप हमारे चैनल vidhikari पर प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे चैनल vidhikari को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इसके बारे में अपने दोस्तों को भी बताइए ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न 2018 में GS वाले पेपर में पूछा गया था। तो निम्नलिखित में से किसने वॉइस ऑफ इंडिया नामक पुस्तक का प्रकाशन किया था? तो वॉइस ऑफ इंडिया का जो प्रकाशन है यह दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, डाकखाना एक्ट कब पारित किया गया था? तो डाकखाना एक्ट यह जो है अठारह सौ चौवन में पारित किया गया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित नेताओं में से किसने न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड प्रकाशित किया था? तो न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड का जो प्रकाशन है यह अरविंदो घोष के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, एलईडी की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? तो एलईडी जो लाइट्स हैं वह किस सिद्धांत पर आधारित हैं? तो यह विद्युत संदीप्ति अर्थात इलेक्ट्रोल्यूमिनेस पर आधारित है, तो विद्युत संदीप्ति पर। दोस्तों, इसमें हम वही प्रश्नों का जो है उत्तर बता रहे हैं जो कि लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी किया गया था उत्तर कुंजी। तो उस उत्तर कुंजी के अनुरूप जो प्रश्न उन्होंने प्रश्न का उत्तर सही माना था, तो उसी के आधार पर हम इन प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। नेक्स्ट, नैनो पदार्थों के लिए निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है? तो नैनो पदार्थों के बारे में ये दिया गया है कि ये जो है नैनो कार्बन इस्पात से ज़्यादा शक्तिशाली होता है, तो यह सही है। नैनो फाइबर के कपड़े गंदे नहीं होते, ये भी सही है। नैनो दवाइयाँ जो है ये ज़्यादा प्रभावकारी होती हैं, तो ये भी सही है। और चौथा विकल्प इसमें सही नहीं है कि होम्योपैथी नैनो पदार्थों का उपयोग करती है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सबसे अधिक पीएच किसका होता है? तो पीएच वैल्यू इसमें से सबसे ज़्यादा अग्नाशयी रस, जिसे पैंक्रियाटिक जूस कहा जाता है, इसकी होती है। नेक्स्ट, ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस मुख्य भूमिका निभाती है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव में सबसे ज़्यादा जो भूमिका निभाती है वह CO2 है, जिसे कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है। सूचना प्रौद्योगिकी अर्थात IT में HTML से क्या तात्पर्य है? तो सूचना प्रौद्योगिकी में HTML से तात्पर्य है H T hyper text markup language, अर्थात हाइपर टेक्स्ट मार्कअप भाषा, यही फुल फॉर्म है HTML का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो जीवाणु से तात्पर्य है बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया से होने वाले इसमें से कौन-कौन सी बीमारियां हैं? तो इसमें है कुष्ठ रोग, यह बैक्टीरिया से होता है, और प्लेग होता है बैक्टीरिया से। बाकी ये पोलियो जो है यह वायरस की बीमारी है। तो इस प्रकार से एक और दो ये बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियां हैं। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो मनुष्य का शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वह त्वचा है, जिसे स्किन कहा जाता है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सही उत्तर बताइए। तो इसमें है मांटूस, तो ये टेस्ट का नाम दिया है, ये टेस्ट है और, और ये है बीमारी। तो किस बीमारी में कौन सा टेस्ट कराया जाता है, तो यही पूछा गया है। तो मांटोक्स जो टेस्ट है यह होता है तपेदिक के लिए, तपेदिक के तात्पर्य टीबी, जिसे ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं। और दूसरा है एलिसा, तो एलिसा टेस्ट जो है यह एड्स में किया जाता है। तीसरा है विडाल टेस्ट, तो विडाल टेस्ट टाइफाइड की जांच के लिए किया जाता है। और टार्निक्यूट टेस्ट जो है यह डेंगू बुखार के लिए किया जाता है। तो इस प्रकार तो इस प्रकार से इसका तीन एक चार दो अर्थात चौथा विकल्प सही है। नेक्स्ट, ऑप्टिकल फाइबर के बारे में निम्नलिखित वक्तव्यों में से कौन सा सही नहीं है? तो ऑप्टिकल फाइबर के बारे में जो पूछा है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो इस पहला है इसे जो है ज़्यादा संख्या में टेलीफोन के बीच संपर्क स्थापित किया जाता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है इससे शोर कम होता है, यह भी सही है। तीसरा कथन सही नहीं है कि यह सस्ते होते हैं, यह सस्ते नहीं होते हैं बल्कि महंगे होते हैं। नेक्स्ट, जार्विक सेवन क्या है? तो जार्विक सेवन जो है यह एक कृत्रिम हृदय है, आर्टिफिशियल हार्ट है यह। सूर्य को ऊर्जा निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्राप्त होती है? तो सूर्य को ऊर्जा जो है प्राप्त होती है वह नाभिकीय संलयन पर अर्थात न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित है, और यह इसी माध्यम से सूर्य को ऊष्मा प्राप्त होती है, ऊर्जा प्राप्त होती है।
नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर की कोर को लेमिनेट किया जाता है। तो लेमिनेट करने का क्या उद्देश्य होता है, किस लिए लेमिनेट किया जाता है? तो इसमें पहला सही है, इससे भंवर धाराओं द्वारा होने वाले ऊर्जा के क्षय को रोका जा सकता है, तो यही विकल्प सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़ें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर दें। तो पहला है कि सोलर कुकर में अवतल दर्पण प्रयुक्त होता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करता है, तो यह भी सही है। तीसरा है मोटर में विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण यांत्रिक ऊर्जा में किया जाता है। तो इस प्रकार से तीनों कथन सही हैं, एक, दो तथा तीन, ये तीनों सही हैं। नेक्स्ट, प्रकृति में सबसे मजबूत बल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सबसे मजबूत बल इसमें कौन सा है? तो इसमें सबसे मजबूत बल होता है नाभिकीय बल, जिसे न्यूक्लियर फोर्स कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित खगोलीय पिंड में से किसमें हीलियम थ्री, जो कि ऊर्जा का संभावित स्रोत है, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो हीलियम थ्री जो है प्रचुर मात्रा में चंद्रमा पर पाया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें से सबसे अधिक जलन होती है? तो सबसे अधिक जलन जो होती है यह भाप में होती है, क्योंकि इसमें गुप्त ऊष्मा होती है। नेक्स्ट, विश्व के ताज़ा पानी का कितना अनुमानित प्रतिशत अंटार्कटिका में उपस्थित है? तो विश्व का जो कुल ताज़ा पानी है उसका सत्तर परसेंट जल अंटार्कटिका में उपस्थित है, बर्फ के रूप में है ये। नेक्स्ट, राडार के विषय में क्या सत्य है? तो राडार से जो है लड़ाकू जहाज़ों का पता लगाया जा सकता है और यह जो है इसका पता लगाने की एक विधि है। नेक्स्ट, सुमेलित कीजिए। तो इसमें पहला है अट्ठानवे दशमलव चार फ़ारेनहाइट, तो इसके द्वारा शरीर का ताप मापा जाता है, अर्थात यह जो है शरीर का तापमान है। दूसरा है छिहत्तर सेंटीमीटर पारे का, तो इससे वायुमंडलीय दबाव का पता चलता है। और तीसरा है अस्सी बटे एक सौ बीस, तो अस्सी बटे एक सौ बीस जो है यह मनुष्य के ब्लड प्रेशर को नापा जाता है और यह इसका मानक है। और नेक्स्ट है बत्तीस पाउंड, तो कार के टायर में जो दबाव होता है वह बत्तीस पाउंड का होता है। तो इस प्रकार से तीन एक दो चार पहला विकल्प सही सुमेलित है। नेक्स्ट, किस धातु के बर्तन में भोजन तीव्रता से पकेगा? तो भोजन जो है सबसे जल्दी चांदी के बर्तन में पकता है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है, अग्नि फाइव देश का सबसे लंबी दूरी का सतह से हवा में मार करने वाली इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। तो यह कथन गलत है क्योंकि यह सतह से हवा में नहीं है, बल्कि सतह से सतह पर यह मार करने वाली मिसाइल है। दूसरा है, इसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर से ज़्यादा है, तो यह कथन सही है। तीसरा है, इसे श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से छोड़ा गया था, तो यह भी सही नहीं है क्योंकि इसे श्रीहरिकोटा से नहीं छोड़ा गया था, बल्कि इसे उड़ीसा के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से इसको लॉन्च किया गया था। और चौथा है, भारत ने परमाणु क्षमता युक्त अग्नि फाइव सफलतापूर्वक छोड़कर अमेरिका, फ्रांस, रूस, चीन के जो क्लब में शामिल हो गया है। तो इस प्रकार से चौथा सही है। तो इस वक्तव्य में से दूसरा और चौथा सही है, जबकि पहला और तीसरा गलत है। नेक्स्ट, उस मिसाइल का नाम बताइए जिसे भारत व रूस के संयुक्त प्रयास से मई 2018 को उड़ीसा के तट से सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। तो भारत और रूस के सहयोग से ब्रह्मोस जो मिसाइल है यह लॉन्च की गई थी। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सही उत्तर बताइए। तो मिलान करने के लिए दिया गया है, तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा सही है। तो इंटरनेट स्पीड जो है यह एम बी पी एस में नापी जाती है, तो दो एम बी पी एस जो है यह इंटरनेट की स्पीड है। दूसरा है पेन ड्राइव की मेमोरी, तो यह जी बी में होती है, आठ जी बी की। फेसबुक जो है यह एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और याहू एक ईमेल है। तो इस प्रकार से दो एक और चार तीन, अर्थात जो दूसरा विकल्प है यही सही है, दो एक चार तीन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी बैक्टीरिया से नहीं होती है? तो इसमें से जो बीमारियां दी गई हैं इसमें मलेरिया जो है यह बैक्टीरिया की बीमारी नहीं है। नेक्स्ट, कैंसर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो पहला है बारीक सुई चषक, जिसे फाइन निडल आस्पिरेशन कहा जाता है, यह बायोप्सी कैंसर से संबंधित है, तो यह कथन सही है। दूसरा है मस्तिष्क ट्यूमर को निकालने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड लेजर का प्रयोग किया जाता है, तो यह कथन भी सही है। इस प्रकार से एक और दो, एक और दो ये दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तथा नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग करते हुए उत्तर चुनिए। तो पहला है एड्स का पहला मामला भारत में उन्नीस सौ अड़सठ में देखा गया था, तो यह कथन सही है। दूसरा है भारत का पहला एड्स कंट्रोल प्रोग्राम उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ किया गया। साथ ही राष्ट्रीय एड्स कंट्रोल संगठन नायकों का निर्माण प्रोग्राम के क्रियान्वयन के लिए किया गया था।
तो यह कथन भी सही है। दूसरा भी। तीसरा है, नेशनल काउंसिल ऑन एड्स के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, तो यह कथन भी सही है। तो इस प्रकार से उपरोक्त सभी कथन सही हैं। नेक्स्ट, किस प्रकार का इंजन सबसे कम प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो इसमें से ये जो गैस इंजन है यह सबसे कम प्रदूषण पैदा करता है। महिला है, एक स्वस्थ पुरुष में हीमोग्लोबिन का प्रतिशत एक स्वस्थ महिला की तुलना में अधिक होता है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, मनुष्य में रुधिर पट्टिकाणु अर्थात प्लेटलेट्स की सामान्य संख्या बीस दो लाख से साढ़े चार लाख एम एम होती है, तो यह भी कथन सही है। तो इस प्रकार से एक और दो ये जो है दोनों सही हैं। तो दोस्तों आप हिंदी मीडियम के अगर हैं तो आप प्रश्नों को ध्यान से हल कीजिएगा, क्योंकि इतने उल्टे सीधे शब्द इसमें प्रयोग किए जाते हैं, सीधा सीधा गूगल ट्रांसलेट डाल दिया जाता है। अब रुधिर पट्टिकाणु पूछा है तो हिंदी मीडियम का लड़का इस शब्द को कभी सुना ही नहीं होगा, तो आप इंग्लिश वाला जो सेंटेंस है उसको ज़रूर ध्यान से पढ़िएगा कि इसको अगर हिंदी का शब्द ना समझ में आए तो आप अंग्रेजी की सहायता ज़रूर लीजिएगा, नहीं तो ये इसमें क्या होता है कि प्रश्न के गलत होने की बहुत ज़्यादा संभावना होती है। अभी एपीओ मेंस में इसी तरह से जीएस में जो एक प्रश्न आया था उसमें अगर आपने देखा होगा तो ये जो लॉजिस्टिक पॉलिसी है, तो लॉजिस्टिक पॉलिसी को हिंदी में रसद नीति पूछा था, तो उसमें बहुत सारे लड़कों ने उस प्रश्न को गलत किया है। तो इसलिए आप हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का जो है ज़रूर पढ़िएगा, इसलिए ताकि कन्फ्यूजन ना होने पाए। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो पहला है परमाणु बम, तो यह नाभिकीय ऊर्जा है। बर्फ का पिघलना, यह इसमें ऊष्मा की ऊर्जा लगती है। गड़गड़ाहट, यह ध्वनि ऊर्जा है। और सूर्योदय जो है यह प्रकाश ऊर्जा है। तो इस प्रकार से जो है तीसरा विकल्प सही है, दो एक और चार तीन, तो यही सुमेलित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? तो पहला है सर्वोच्च न्यायालय ने 2018 में निष्क्रिय इच्छा मृत्यु अर्थात पैसिव एथनेसिया को कानूनी मान्यता दी थी, तो यह कथन सही है। दूसरा है निष्क्रिय इच्छा मृत्यु के लिए रोगियों को एक जीवित विल देना होगा, तो यह भी सही है। तीसरा है सर्वोच्च न्यायालय की एक पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने पिंकी बिरानी के मामले में यह न्याय दिया था, तो यह कथन गलत है क्योंकि यह निर्णय जो है पिंकी बिरानी के केस में नहीं दिया गया था, बल्कि यह अरुणा शानबाग के केस में दिया गया था। और चौथा है निष्क्रिय इच्छा मृत्यु के लिए रोगियों को या तो गंभीर मृत्यु तुल्य बीमार या वानस्पतिक स्थिति में होना चाहिए। अब देखिए फिर से वही प्रश्न यहाँ पे पूछा है। वेजिटेटिव शब्द को इन्होंने वानस्पतिक लिखा है, तो वानस्पतिक का क्या तात्पर्य है? क्या हिंदी मीडियम का लड़का तो अपने आप कंफ्यूज हो जाएगा यहाँ। तो इसलिए आप लोग बहुत ध्यानपूर्वक हल कीजिएगा, न आए तो छोड़ दीजिएगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप प्रश्नों की संख्या बढ़ाए रखें और बाद में पता चला माइनस हो तो आप जो है माइनस में चले जाएं। इसलिए जो प्रश्न एकदम से ना समझ में आए उसको आप ज़रूर छोड़ दीजिएगा। और कोशिश यही रहनी चाहिए कि हिंदी के साथ साथ आप इंग्लिश के जो टर्मिनोलॉजी है उसको ज़रूर देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। तो मृत्यु तुल्य बीमारी या वानस्पतिक स्थिति, वेजिटेटिव का तात्पर्य है कि व्यक्ति जो है मरणासन्न स्थिति में है, अर्थात उसमें सही होने की कोई संभावना नहीं है। नेक्स्ट, हीरा कठोर है क्योंकि, तो इसमें चौथा विकल्प सही है क्योंकि सभी चारों जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं वह प्रत्येक कार्बन परमाणुओं से सहसंयोजक बॉन्ड से जुड़े होते हैं, तो इसलिए जो है हीरा है यह कठोर होता है। नेक्स्ट, एथलीट्स फुट नामक बीमारी किसकी वजह से होती है? तो यह जो है कवक या फुंगी की वजह से होती है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था ने कौन सी शर्त रखी है कि सभी देश 2050 तक अपने तापमान को निम्नलिखित में से उस सीमा तक जो है तय करें? तो अर्थात इसमें बार बार जो U N F triple C का, जिसे कॉप सत्ताईस छब्बीस या इस तरह से कहते हैं, जो उसका हर साल आयोजन किया जाता है, तो उसका एक मानक रखा गया है कि 2050 तक सभी देश जो है अपना जो टेम्परेचर है उसको डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक ही रखें, उससे अधिक न बढ़ने दें। और भारत ने अपना यह लक्ष्य जो है 2070 रखा है। नेक्स्ट, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से अपना उत्तर चुनें। पहला है, 25 सितंबर 2018 को संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने 2019 से 28 दशक को नेल्सन मंडेला शांति का दशक घोषित किया है, तो यह कथन सही है। दूसरा है, साथ ही मंडेला की सौवीं जन्म शताब्दी पर उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में उनकी मूर्ति का अनावरण किया, तो इस प्रकार से ये एक और दो दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट, विश्व कप हॉकी खेल प्रतियोगिता नवंबर 2018 में भारत के किस शहर में आयोजित की गई जाएगी? तो यह 2018 में यह जो है भुवनेश्वर में हुई थी, लेकिन यह 2022 में अगर देखेंगे तो 2022 में नहीं बल्कि 2023 में, जो कि जनवरी दो हज़ार जनवरी 2023 में भी यह भुवनेश्वर में ही आयोजित की जा रही है। 2018 में भी भुवनेश्वर में ही हुआ था और वर्तमान समय 2023 में यह भुवनेश्वर में ही किया जा रहा है।
नेक्स्ट, सोथियारा छिम ये कंबोडिया के हैं। तदासी हतोरी ये जापान के हैं। बर्नार्ड मैड्रिड ये फिलीपींस के हैं और गैरी बेंचेघी फ्रांस के हैं। तो इन सबको 2022 में एक सम्मानीय अवार्ड दिया गया। उस अवार्ड का क्या नाम है? तो उस अवार्ड का नाम रैमन मैग्सेसे अवार्ड 2022 है। तो दोस्तों, इसको हम इसलिए शामिल किए हैं कि क्योंकि सेम क्वेश्चन 2018 के संबंध में पूछा गया था, तो हमने जो है इसमें अपडेटेड कर दिया है इसे, और जो 2018 का करंट अफेयर्स है उसको हमने कोशिश किया है कि अभी 2022 या 2023 में उसका क्या लेटेस्ट करंट है तो उसको हम शामिल कर रहे हैं। तो ये जो है रैमन मैग्सेसे अवार्ड 2022 में इन सबको दिया गया है, जो चार नाम हैं। नेक्स्ट, यूएस ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो जो संबंधित प्रश्न है उसमें यह 2018 के बारे में पूछा गया था, लेकिन हम इसको 2022 के संबंध में देखेंगे कि इसे किसने जीता है। तो इसे जो है 2022 में ईगा स्वेटेक ने जीता है और 2018 में इसे नाओमी ओसाका ने जीता था। नेक्स्ट, मी टू अभियान, यह 2018 में बहुत चर्चा में था, तो इसका प्रारंभ निम्नलिखित में से किसकी सहायता के लिए किया गया था? तो यह अभियान जो है यौन उत्पीड़न महिला जो हैं, जो यौन उत्पीड़न की शिकार थी, उनके द्वारा यह अभियान चलाया गया था। नेक्स्ट, जून 2018 में किस देश ने अपने यहाँ व्हाट्सएप और फेसबुक पर टैक्स लगा दिया था? तो ऐसा जो देश था वह युगांडा था, इसने अपने यहाँ व्हाट्सएप और फेसबुक पर टैक्स लगाया था। नेक्स्ट, ट्वाइलाइट्स चिल्ड्रन नाम की पुस्तक किस रोग से पीड़ित व्यक्तियों के जीवन पर आधारित है? तो यह जो है डाउन सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्तियों के जीवन पर आधारित पुस्तक है। नेक्स्ट, 2022 में आधिकारिक विश्व पर्यटन दिवस समारोह के लिए निम्न में से कौन सा देश मेजबान होगा? तो इसमें जो है 2018 में भारत मेजबान था, लेकिन 2023 में 2022 में यह इंडोनेशिया था। नेक्स्ट, कौन सा देश चिकित्सा पर्यटन का लोकप्रिय स्थान बन गया है? तो चिकित्सा पर्यटन के लिए लोकप्रिय स्थान दुनिया में भारत को माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर सस्ते में जो चिकित्सा सुविधाएँ उपलब्ध हो जाती हैं दुनिया को। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय महिला उद्यमी शिखर सम्मेलन 2022 यह किस देश में हुआ था? तो यह आयोजन जो है ढाका बांग्लादेश में यह हुआ है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र संघ का UNEP champions of the earth award 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो यह 2018 का जो क्वेश्चन है, 2018 में यह नरेंद्र मोदी को दिया गया था, लेकिन 2022 में अगर देखेंगे तो यह पाँच लोगों को दिया गया है, जिसमें से भारत की एकमात्र जो है पूर्णिमा देवी वर्मन है, जो कि असम की रहने वाली हैं।
यह पर्यावरण वैज्ञानिक हैं और इनको जो है champions of the world award जो 2022 के लिए यूएनईपी के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट, मई 2018 में निम्नलिखित में से किस देश में गर्भपात के कानून को लचीला बनाने के लिए जनमत संग्रह कराया गया था? तो यह जो है जनमत संग्रह आयरलैंड में कराया गया था जून 2018 में। नेक्स्ट, आधार को मान्यता प्रदान करते हुए भारत के उच्चतम न्यायालय ने उसे निम्न में से किसके लिए आवश्यक बताया है? तो 2018 में आधार को मान्यता प्रदान किया गया, जो पुत्तास्वामी का जो केस था उसमें, और उसमें इनकम टैक्स रिटर्न को भरने के लिए आधार को अनिवार्य बताया गया है कि इनकम टैक्स भरने के लिए आधार का उपयोग किया जाएगा। Next, professor G D Agarwal जो कि एक पर्यावरणविद थे और गंगा बचाने के लिए इन्होंने अनशन किया था और उस दौरान आमरण अनशन के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। तो यह पूछा गया है कि यह किस कारण जो है चर्चा में थे या किस कारण से यह अपना आंदोलन शुरू किए थे। तो इनका आंदोलन जो है गर्म गंगा का निर्मलीकरण के लिए था। नेक्स्ट, सितंबर 2022 में पर्यटन पर्व कहाँ आयोजित किया गया? तो सितंबर 2022 में पर्यटन पर पर्व जो है यह मुंबई में आयोजित किया गया, जबकि 2018 में जो पूछा गया था उस दौरान इसे पूरे देश में इसको मनाया गया था। और जो पर्यटन पर्व है उसके तीन प्रमुख घटक हैं, उसमें है अपना अपना देश देखो, सबके लिए पर्यटन, पर्यटन तथा शासन, ये तीन उसके आवश्यक तत्व हैं, तीन घटक हैं। नेक्स्ट, उस महिला का नाम बताएं जिसने 22 फरवरी 2018 को भारत की पहली लड़ाकू विमान की एकल पायलट बनकर इतिहास रच दिया था। तो उस समय का ये करंट अफेयर्स है, तो उसमें ये अवनी चतुर्वेदी थी जिन्होंने जो है लड़ाकू विमान को उड़ाया था। नेक्स्ट, हमारा स्वास्थ्य हमारी आवाज़ अभियान किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो यह जो अभियान था यह सुरक्षित मातृत्व के लिए ये स्वाइट रिबन अलायंस भारत के द्वारा यह अभियान प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट, खाद्य सुरक्षा तथा मानक नियम 2015 फलों को पकाने के लिए किस गैस के प्रयोग की अनुमति प्रदान करता है? तो यह जो है एथिलीन, एथिलीन के प्रयोग की अनुमति देता है, इससे फल पकाया जा सके। नेक्स्ट, कौशल विकास व उद्यमिता मंत्री द्वारा हुनर उपहार में दें गिफ्ट ए स्किल की अपील किस अवसर पर की गई थी? तो रक्षाबंधन का जो त्यौहार था इस अवसर पर कौशल विकास व उद्यमिता मंत्री के द्वारा यह जो है अपील की गई थी कि सब जो भाई हैं अपनी बहनों को गिफ्ट ए स्किल अर्थात हुनर को उपहार में दें।
नेक्स्ट, कैलाश सोधानी समिति ने अक्टूबर 2018 की अपनी रिपोर्ट में क्या रिपोर्ट दी थी या क्या संस्तुति की थी? तो कैलाश सोधानी समिति की जो रिपोर्ट थी उसमें यह कहा गया था कि खेल दर्शन का एक विषय के रूप में जो है शिक्षण को में शामिल किया जाए। नेक्स्ट, केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्रालय ने मार्च 23 2018 को देश में भिखारियों के विषय में अपना सर्वेक्षण प्रस्तुत किया और इसके अनुसार भारत के किस राज्य में भिखारियों की सबसे ज़्यादा संख्या पाई गई थी? तो इसके अनुसार भिखारियों की जो सबसे ज़्यादा संख्या है वह पश्चिम बंगाल में पाई गई थी। नेक्स्ट, सबरीमाला देवस्थानम केस में उच्चतम न्यायालय के निर्णय से असहमति रखने वाले जज का क्या नाम था? तो इसमें जो है इंदु मल्होत्रा, इन्होंने असहमति व्यक्त की थी और इनका ये मानना था कि वहाँ पे जो महिलाओं का प्रवेश है वर्जित है, वह वर्जित ही रखा जाए। बाकी लोगों का ये था कि उसमें महिलाएँ भी उस मंदिर में जा सकती हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित वक्तव्यों पर ध्यान दें तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर दीजिए। तो पहला है, 2022 में बंगाल की खाड़ी से उठने वाले भयंकर चक्रवाती तूफान को मैंडस नाम दिया गया था। तो यह कथन सही है। 2022 में बंगाल की खाड़ी में ये मैंडस चक्रवात आया था, जबकि जो मूल प्रश्न है वह कुछ और है और वो भी बंगाल की खाड़ी में आए एक चक्रवात के बारे में भी था जिसका नाम तितली था। और दूसरा है, इस जो मैंडस चक्रवात था इससे भारत के जो दो तीन राज्य जो है प्रभावित हुए थे, इसमें तमिलनाडु था, आंध्र प्रदेश और पुडुचेरी था। तो इस प्रकार से एक और दो यह जो है दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं पुनर्वास संस्थान खोले जाने की मंजूरी केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा दी गई है। तो यह जो पुनर्वास संस्थान है कहाँ खोला जाएगा? तो इसे सीहोर जिले में मध्य प्रदेश में खोला जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है इंताकी। तो इंताकी जो है राष्ट्रीय उद्यान है, यह नेशनल पार्क है और ये राज्य हैं। इंताकी जो है यह नागालैंड में है और सिंगलीला पश्चिम बंगाल में स्थित है और बेतला जो है यह महा मेघालय में नहीं है और तांडोबा बना ये महाराष्ट्र में है। तो इस प्रकार से जो तीसरा है यही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, सूचियों को सुमेलित कीजिए और सही उत्तर दीजिए। तो ये जो है बांध परियोजनाएं हैं और ये राज्य हैं। तो कौन सी बांध परियोजना कहाँ पे स्थित है इसी को सुमेलित करना है। तो इसमें पहला है घाट प्रभा। तो घाट प्रभा जो है यह कर्नाटक में स्थित है और दूसरा है उकाई परियोजना, तो यह गुजरात में है। तीसरा है हीराकुंड बांध परियोजना, तो यह उड़ीसा में है और कोयना बांध परियोजना यह महाराष्ट्र में है। तो इस प्रकार से जो है तीन चार और एक दो, अर्थात जो तीसरा विकल्प है यही सही सुमेलित है। नेक्स्ट, लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? तो यह प्रश्न भी पूछा गया था अठारह में कि लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं, यह जो है छत्तीस द्वीप हैं। तो आप next, gas authority of India limited ने प्राकृतिक गैस के लिए पाइपलाइन का विशाल नेटवर्क निर्मित किया है, तो इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई जो है आठ हज़ार सात सौ किलोमीटर है। नेक्स्ट, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार भारत में वन आच्छादित क्षेत्र में वृद्धि हुई है, तो कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? तो इसमें जो है दशमलव नौ चार परसेंट की वृद्धि देखी गई है। नेक्स्ट, भारत निम्नलिखित में से किस राज्य में चावल का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो भारत में जो है सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है। नेक्स्ट, भारत में विश्व की सबसे ऊंची सड़क बनाई गई है, तो यह सड़क कहाँ बनाई गई थी? तो यह सड़क जो है लेह और मनाली के बीच में बनाई गई है। नेक्स्ट, देश की कुल कृषि योग्य भूमि के कितने भाग पर भारत में खाद्यान्न फसलें बोई जाती हैं? तो देश की कुल कृषि योग्य भूमि के 80 परसेंट भाग पर खाद्यान्न फसलें बोई जाती हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है अलेप्पी। तो अलेप्पी जो है एक बंदरगाह है और यह केरल में स्थित है। दूसरा है एन्नौर, यह बंदरगाह है, ये भी तमिलनाडु में है। और पारादीप उड़ीसा में है और काकीनाडा जो है यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो इस प्रकार से तीन चार और दो एक, अर्थात जो चौथा विकल्प है तीन चार दो एक, यही सही सुमेलित है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो सुमेलित करने वाले प्रश्नों को अगर आप देखेंगे तो 2018 में बहुत सारे प्रश्न इस तरह से पूछे गए थे जो कि सुमेलित करने के लिए थे, और ये लॉ में भी थे और जीएस में भी थे। तो इसमें पहला है उष्णकटिबंधीय बंध वन जो है यह साइलेंट वैली में पाए जाते हैं, और शंकु वृक्ष वन यह हमेशा बर्फीली या ऊंचाई वाले स्थानों पर पाए जाते हैं, तो यह जो है हिमाचल प्रदेश में है। और कच्छ वन, तो कच्छ जो है सुंदरवन जो पश्चिम बंगाल वाला है वहाँ पे पाए जाते हैं। और पतझड़ वाले जो वन हैं यह राजस्थान में पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से चार तीन और एक दो अर्थात दूसरा विकल्प सही सुमेलित है। नेक्स्ट, जनतांत्रिक प्रक्रिया में मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है यह पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है मूल कर्तव्य। तो मूल कर्तव्यों के बारे में जो प्रावधान है यह अनुच्छेद बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था। और दूसरा है संविधान के मूलभूत ढांचे की अवधारणा जो है यह केशवानंद भारती के केस में आई थी। अस्पृश्यता का अंत जो है अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत किया गया है और भारतीय संविधान का संशोधन जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत किया जाता है। तो इस प्रकार से जो तीसरा विकल्प है, तीन, दूसरा विकल्प जो है तीन चार और एक दो, यही जो है सही सुमेलित है। नेक्स्ट, लोकसभा में शून्यकाल की अधिकतम अवधि कितनी होती है? तो शून्यकाल की जो अवधि होती है वह तीस मिनट की होती है, अर्थात आधे घंटे की होती है। नेक्स्ट, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को परामर्श कौन देता है? तो महाधिवक्ता जो है यह राज्य सरकार को परामर्श देते हैं और महान्यायवादी जो है यह केंद्र सरकार को, केंद्र सरकार को और महाधिवक्ता राज्य को जो लॉ के सब्जेक्ट्स होते हैं या विधि से संबंधित कोई मुद्दा होता है तो उस पर यह उनको सलाह देते हैं। नेक्स्ट, भारत में न्यायालय निर्वाचन संबंधी मामले में हस्तक्षेप कर सकता है। तो केवल कब कैसी स्थिति होगी जिसमें जो भारतीय न्यायालय है वह निर्वाचन के संबंध में हस्तक्षेप कर सकते हैं? तो ये जो है निर्वाचन याचिका के आधार पर जो न्यायालय है वह हस्तक्षेप कर सकता है। नेक्स्ट, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं और ये बताइए कि कौन सा सही है। तो पहला है राष्ट्रपति जो है यह संसद का एक अंग है, तो यह कथन सही है क्योंकि दोनों सदनों से जब कोई विधेयक पारित होता है तो वह अधिनियम तब तक नहीं बन सकता जब तक कि राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर न कर दें। कारण, संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के बिना कानून नहीं बन सकता है। तो इस प्रकार से कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट, किस रिट को जारी करके उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय को कानूनी कार्यवाही करने से रोक सकता है? तो न्यायालय के द्वारा, उच्च न्यायालय के द्वारा जो है अपने अधीनस्थ न्यायालयों को ये प्रतिषेध रिट जारी जब किया जाता है तो उसके यहाँ जो कार्यवाही चल रही है उसको इस इस रिट के माध्यम से रोक दिया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा एक कार्य निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न नहीं कराया जा सकता है? तो निर्वाचन आयोग जो है यह निर्वाचक नामावली तैयार करती है, पोलिंग बूथ का निर्धारण किया जाता है, आचार संहिता इसके द्वारा लागू किया जाता है, लेकिन पंचायत चुनाव का निरीक्षण करना यह इसका काम नहीं है। Next, S R Bommai case में नौ जजों की पीठ के द्वारा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद की न्यायिक समीक्षा की गई थी? तो इस केस में, एस आर बोम्मई के केस में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन जो है, जो कि आपातकाल से संबंधित है, तो इसकी जो है समीक्षा की गई थी।
नेक्स्ट, भारत में लोकनिधि का अभिभावक कौन होता है? तो भारत में लोकनिधि का या जो पब्लिक फंड है उसका गार्जियन जो है यह नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होता है, जिसे कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कहा जाता है, अर्थात सीएजी जो होता है यह लोकनिधि का संरक्षक होता है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 370 जो है यह जम्मू कश्मीर से संबंधित था, जो कि अभी ख़त्म कर दिया गया है, और यह एक अस्थायी संक्रमणकालीन उपबंध था। निम्नलिखित शब्दों पर विचार करें एवं उन्हें क्रमबद्ध रूप से रखें। तो कोई कानून जब बनाया जाता है तो उस कानून को बनाने से पहले सबसे पहले उसके संबंध में एक प्रस्ताव लाया जाता है। तो वह जो प्रस्ताव है वह संसद के समक्ष रखा जाता है एक विधेयक के रूप में। तो जब विधेयक जो है दोनों सदनों के द्वारा पारित करके उस पर राष्ट्रपति की मुहर लग जाती है तो वह अधिनियम बन जाता है, और जब अधिनियम ही विधि कहलाती है। तो इस प्रकार से तीन दो और चार एक, तो ये इसका जो क्रम है वह तीसरा सही है, तीन दो और चार एक सही क्रम है। नेक्स्ट, भारतीय संसद की याचिका समिति की निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नहीं है? तो संसद याचिका समिति में जो है पंद्रह सदस्य होते हैं, तो यह सही है। दूसरा है सभी सदस्य लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं या नामांकित किए जाते हैं, तो यह भी सही है। तीसरा है विधि एवं न्याय मंत्री को इसका पदेन सदस्य होना आवश्यक है, तो यह कथन सही नहीं है। चौथा है यदि उपाध्यक्ष इसका सदस्य है तो वही समिति का अध्यक्ष होता है, तो यह भी सही है। नेक्स्ट, भारत में राज्यों तथा केंद्र शासित क्षेत्रों की संख्या के संबंध में नीचे दिए गए विकल्पों में से अपना सही उत्तर चुनिए। तो 2018 में जो यह प्रश्न पूछा गया था उस दौरान भारत में कुल उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन वर्तमान समय में अब स्थिति बदल गई है, अब 28 राज्य हो गए हैं और आठ जो है यह केंद्र शासित प्रदेश या यूटी जो जिसे कहते हैं यूनियन टेरिटरी। तो 28 राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान समय में है। तो अगर 2018 के संबंध में देखेंगे तो उसके संबंध में यह दूसरा जो कथन विकल्प है यह सही था, लेकिन वर्तमान में यह सही है 28 और 8। नेक्स्ट, निम्नलिखित कर्तव्यों में से कौन सा कर्तव्य भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में दिए गए मूल कर्तव्यों में शामिल नहीं किया गया है? तो पहला है आम चुनाव में मतदान करना, तो यही गलत है क्योंकि इसके बारे में कहीं प्रावधान अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत मूल कर्तव्य के रूप में नहीं किया गया है। बाकी हमारी मिलीजुली संस्कृति की गौरवशाली जो विरासत है उसको महत्व देना, उसको संरक्षित करना, वैज्ञानिक प्रवृत्ति को विकसित करना, भारत की संप्रभुता, एकता एवं अखंडता को बनाए रखना, तो ये हमारे मूल कर्तव्य हैं। लेकिन चुनाव में मतदान करना ऐसा कहीं नहीं बताया गया है।
भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही उत्तर दें। तो पहला है, इसका गठन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, तो यह कथन सही है। दूसरा है, इसके अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, तो यह भी सही है। तीसरा है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो अध्यक्ष है वह भारत का अवकाश प्राप्त मुख्य न्यायाधीश होता है। तो इस प्रकार से ये जो चारों कथन है यह सभी सही हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन आज भारत की दलीय व्यवस्था की एक सामान्य विशेषता नहीं है? तो इसमें है, ये पूछा है कि कौन सी विशेषता नहीं है। तो पहला है दलों का विखंडन और ध्रुवीकरण होना, तो यह सही है। वर्तमान में जो राजनीतिक दल हैं वह इनका जो एक सिद्धांत है इसी पे आधारित है और ये एक दल नहीं है, बहुत सारे अलग अलग विखंडित हैं। दूसरा है अधिकांश दलों का आधार वैचारिकी है, वह राष्ट्रीय हित से प्रेरित है, तो ऐसा कुछ नहीं है। भारत में जो राजनीतिक दल हैं वास्तविकता यही है कि उनका जो है राष्ट्रीय हित से कोई लेना देना नहीं है और न ही वह विचार की राजनीति कर रहे हैं। और नेक्स्ट है व्यक्तित्व उन्मुखी उन्मुख राजनीतिक दल हैं, अर्थात किसी व्यक्ति राजनीतिक दल में एक जो चेहरा होता है वही पूरे राजनीतिक दल को नियंत्रित करता है। तो इसमें से जो दूसरा विकल्प है यही सही नहीं है, बाकी सब सही है। नेक्स्ट, एक लोक कल्याणकारी राज्य के कार्य के रूप में भारत स्वावलंबन योजना निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो स्वावलंबन योजना जो है यह सितंबर 2010 में प्रारंभ किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार विदेशी नागरिकों को नहीं प्राप्त होता है? तो विधि के समक्ष समता, तो यह जो है विदेशी हो चाहे देश के हों नागरिक हों, यह किसी व्यक्ति को मिलता है, अर्थात विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जिसके बारे में प्रावधान अनुच्छेद उन्नीस एक के अंतर्गत दिया गया है, तो यह स्वतंत्रता जो है यह केवल भारत के नागरिकों को प्राप्त है, विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं होती है। बाकी प्राण व दैहिक स्वतंत्रता, शोषण के विरुद्ध अपन जो अधिकार है यह सभी व्यक्तियों को प्राप्त होता है, चाहे वो नागरिक हों चाहे गैर नागरिक हों। नेक्स्ट, पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो नेक्स्ट, इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस डी खंड तीन में दिया गया है, तो यह सही है। दूसरा, यह आरक्षण अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में निर्दिष्ट अवधि की समाप्ति पर प्रभावी नहीं रहेगा, तो यह जो है सही नहीं है, पहला ही कथन सही है, तो केवल एक सही है।
नेक्स्ट, भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान सबसे ज़्यादा है? तो भारत की जो राष्ट्रीय आय है, जो जीडीपी है, उसमें सबसे ज़्यादा जो योगदान है वह सेवा सेक्टर का है, सर्विस सेक्टर का, अर्थात सेवा क्षेत्र का है। नेक्स्ट, करों की उगाही से प्राप्त धन कहाँ जाता है? तो जो टैक्स हैं या कर हैं, करों की जो उगाही की जाती है तो उसमें जो संपत्ति प्राप्त की जाती है तो वह समेकित निधि में या समेकित कोष में जमा किया जाता है। नेक्स्ट, किस पंचवर्षीय योजना ने ज़्यादा तेज धारणीय और समावेशी समृद्धि पर जोर दिया था? तो ऐसा जो जोर था वह बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था। नेक्स्ट, आर्थिक विकास की प्रक्रिया किससे संबंधित है? तो आर्थिक विकास की प्रक्रिया में प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि करना है, जीडीपी के परसेंट में वृद्धि करना है और अर्थव्यवस्था की संरचना में परिवर्तन है। तो इस प्रकार से उपरोक्त सभी जो हैं यह आर्थिक विकास की प्रक्रिया से संबंधित हैं। नेक्स्ट, भारत में केंद्रीय बैंकिंग के कार्य किए जाते हैं। तो भारत में जो केंद्रीय बैंक है, तो केंद्रीय बैंक के रूप में जो कार्य किया जाता है वह आरबीआई के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, भारत में जो इनकम टैक्स है वह किस प्रकार का टैक्स है? तो इनकम टैक्स जो है यह एक प्रत्यक्ष और प्रगतिशील टैक्स है, अर्थात यह एक डायरेक्ट एंड प्रोग्रेसिव टैक्स माना जाता है इनकम टैक्स। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है, भारत ने अधिकांशतः सभी उपभोक्ता वस्तुओं में आत्मनिर्भरता प्राप्त कर ली है। तो यह सही है। तो उपभोग की जाने वाली अधिकतम चीज़ें हम अपने यहाँ उसका उत्पादन करते हैं। दूसरा है, जो पूंजीगत वस्तुओं के संबंध में भारत अभी भी आयातों पर निर्भर है। तो इस प्रकार से एक और दो यह दोनों सही हैं, तीसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट, यदि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा नगद आरक्षित अनुपात, जिसे सी आर आर कहा जाता है, सी आर आर जिसे नगद आरक्षित अनुपात को कम किया जाता है, तो साख सृजन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो साख सृजन जो है पे क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यह बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय आय अर्थात नेशनल इनकम का जो आकलन है यह सी एस ओ अर्थात केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, गिल्ट एज्ड बाजार का क्या अर्थ है? तो गिल्ड एज्ड बाजार का अर्थ है सरकारी प्रतिभूति बाजार।
नेक्स्ट, इको मार्क किससे संबंधित है? तो इको मार्क जो है यह पर्यावरण के लिए सुरक्षित वस्तुओं से संबंधित है, अर्थात जिसको, जिस वस्तु को इको मार्क यह प्राप्त हुआ है उसका तात्पर्य है कि वह वस्तु जो है पर्यावरण के अनुकूल है। नेक्स्ट, नीचे दिए गए कूट की सहायता से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो पहला है, पिछले दशक की अवधि में विश्व में इस मान्यता को बल मिला है कि विश्व में चीन और भारत दो बड़ी, तो दो बड़ी किस प्रकार की शक्तियां बन के उभर रही हैं? तो चीन और भारत दो बड़ी जो है आर्थिक शक्तियां बन रही हैं। तो यहाँ पे जो है आर्थिक शक्तियां भरा जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वस्तु का भारत से निर्यात सर्वाधिक रहा है? तो भारत जो है सबसे ज़्यादा जो निर्यात करता है वह इंजीनियरिंग गुड्स अर्थात अभियांत्रिकी जो वस्तुएं हैं इसका निर्यात भारत के द्वारा सबसे ज़्यादा किया जाता है। नेक्स्ट, ट्राई निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है अर्थात नियामक संस्था है? तो ट्राई जो है यह दूरसंचार की एक नियामक संस्थान है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है कथन ए, जीडीपी के प्रतिशत के रूप में भारत सरकार का राजकोषीय घाटा 2017-18 के बजट में अनुमान की तुलना में अधिक था। कारण इसका है कि वर्ष 2017-18 में परोक्ष करों की वसूली जीएसटी लागू हो जाने के कारण सापेक्षतः कम थी। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण है। तो इसी प्रकार से पहला विकल्प सही हो जाएगा। नेक्स्ट, विशेष आहरण अधिकार किसे उपलब्ध है? तो विशेष आहरण अधिकार जो है यह आईएमएफ अर्थात इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसे जो है उपलब्ध है। नेक्स्ट, 1990 से भारत में मुद्रा पूर्ति अर्थात मनी सप्लाई की उच्च समृद्धि का मुख्य कारण क्या रहा है? तो इसका जो मुख्य कारण है वो आरबीआई द्वारा सरकार को साख प्रदान करना, तो यही कारण रहा है। नेक्स्ट, भारत में कृषि वित्त के क्षेत्र में शीर्ष संस्था कौन सी है? तो कृषि के क्षेत्र में जो वित्त पोषण की सबसे बड़ी संस्थान है वह नाबार्ड है। Next, planned economy for India के लेखक कौन हैं? तो प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया के जो लेखक थे वह सर एम विश्वस विश्वेश्वरैया थे। नेक्स्ट, भारत को अपने सकल राष्ट्रीय उत्पाद अर्थात जीडीपी का सबसे बड़ा जो भाग है वह किस क्षेत्र से प्राप्त होता है? भारत अपने जीडीपी का सबसे ज़्यादा जो क्षेत्र भाग है वह सेवा क्षेत्र से प्राप्त हो करता है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य भारतीय रिजर्व बैंक का नहीं है? तो इसमें से जो आरबीआई कौन सा कार्य नहीं करती है? तो बैंक नोट जारी करना यह उसका कार्य है, सरकार का बैंकर भी है, और सामान्य जनता के लिए बचत खाना खाता खोलना, तो यह कार्य आरबीआई का नहीं है, बल्कि अन्य जो कमर्शियल बैंक हैं उनका कार्य है। बाकी चौथा है कि वाणिज्यिक बैंकों के नगद आरक्षित कोषों का संरक्षक होगा, तो ये भी जो है आरबीआई का कार्य है। लेकिन तीसरा जो कार्य है यह आरबीआई का कार्य नहीं है। नेक्स्ट, नैसकॉम की data security council of India ने किस प्रदेश की सरकार के साथ साइबर सुरक्षा के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना हेतु समझौता किया था? तो ऐसा जो समझौता था यह तेलंगाना की सरकार के साथ नैसकॉम के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, चौदहवीं वित्त आयोग ने अन्य अनुशंसाओं के अतिरिक्त विभाज्य केंद्रीय कर की शुद्ध प्राप्तियों में से राज्यों के अंश बढ़ाने की अनुशंसा की है। तो यह अनुशंसा कितना परसेंट बढ़ाने की की गई है? तो यह बयालीस परसेंट करने की की गई है। नेक्स्ट, प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार कहाँ स्थापित किया गया? तो यह जो है वाराणसी में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय बजट पेश किया जाता है? तो केंद्रीय बजट जो है यह अनुच्छेद 112 के तहत पेश किया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। तो कथन ए है, ताजे जल की मछली उत्पादन में भारत का स्थान विश्व में दूसरा है, तो यह कथन सही है। कारण, भारत में 18,000 से अधिक किस्म की मछलियाँ पाई जाती हैं, तो यह जो कारण है ये कथन ये भी सही है, लेकिन इसका जो कथन है उसका सही व्याख्या यह नहीं करता है। तो इस प्रकार से जो दूसरा विकल्प है यह सही है कि ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन जो आर है वह ए की सही व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट, जल क्रांति अभियान के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है, ग्रामीण क्षेत्र में जल सुरक्षा के लिए आजीविका सुरक्षा बढ़ाना, तो यह कथन सही है। दूसरा है, जल संसाधन संरक्षण और इसके प्रबंधन में परंपरागत ज्ञान अपनाना व उसका उपयोग करना, तो इस प्रकार से ये भी सही है और एक और दो दोनों कथन जो है यह सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें। पहला है, तो कथन ए है कि गेहूं की कृषि के लिए अधिक श्रम की आवश्यकता नहीं होती है, तो इसको जो है लोक सेवा आयोग के द्वारा इसका जो पहला विकल्प सही माना गया था कि यह कथन सही है और कारण भी सही है। कारण देखते हैं कि कारण है गेहूं की कृषि में यंत्रों का प्रयोग अधिक किया जाता है, तो ये बात भी सही है। तो इस प्रकार से जो कथन और कारण दोनों सही हैं और जो कारण है वह कथन का सही स्पष्टीकरण है, तो इसी को जो है लोक सेवा आयोग के द्वारा सही माना गया था पहला विकल्प को।
जबकि अगर दो, इसके दो दृष्टिकोण हैं। अगर आप ऐसे देखेंगे कि गेहूं की कृषि के लिए अधिक श्रम की आवश्यकता नहीं है, तो अगर आप यंत्रों का प्रयोग करते हैं तो अधिक श्रम की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन यंत्र का प्रयोग नहीं करते हैं तो अधिक श्रम की आवश्यकता तो पड़ती ही है। लेकिन यहाँ पे लोक सेवा आयोग के द्वारा पहला विकल्प सही माना गया था कि ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसमें जो है ये चारों दिए गए हैं, यह परमाणु संयंत्र हैं, परमाणु संयंत्र, और ये जो है यह राज्यों के नाम दिए गए हैं। तो इसमें यह पूछा गया है कि कौन सा परमाणु संयंत्र किस राज्य में स्थित है। तो पहला जो है गुजरात में है काकरापार, और महाराष्ट्र में है तारापुर, कर्नाटक में है कैगा और राजस्थान में है रावत भाटा। तो इस प्रकार से तीन, चार और दो, एक, ये जो दूसरा विकल्प है यही सही सुमेलित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कथन ए, प्रायद्वीपीय भारत में सिंचाई का एक प्रमुख साधन तालाब है। तो यह कथन सही है। प्रायद्वीपीय भारत से तात्पर्य है जो दक्षिण भारत है वहाँ पे सिंचाई जो है ज़्यादातर तालाब से ही होती है, क्योंकि वहाँ बारिश कम होती है। तो कथन सही है। कारण, प्रायद्वीपीय भारत की अधिकांश नदियाँ जो है यह मौसमी हैं, तो अर्थात वह सदा नीरा नदियाँ नहीं हैं, सदैव उसमें पानी नहीं रहता है। तो कथन भी सही है और कारण भी सही है। तो इस प्रकार से एक और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है कथन ए, जेट स्ट्रीम की दक्षिणी शाखा भारत में शीत ऋतु के निर्माण को बहुत हद तक प्रभावित करती है। तो कथन सही है। कारण है शीत ऋतु में भारत में उत्तर पश्चिमी भाग में आने वाले चक्रवातों में इस जेट स्ट्रीम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो ये जो कारण भी सही है और यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट, पारिस्थितिकीय कृषि से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है पारिस्थितिकी कृषि प्रणाली का मूल सिद्धांत है कि प्रकृति से उसकी सामर्थ्य तक ही उत्पादन लेना चाहिए। तो पहला कथन सही है। और दूसरा कथन है कि प्रकृति की स्वाभाविक गतिविधि में न्यूनतम हस्तक्षेप करना चाहिए। तो दूसरा कथन भी सही है। तीसरा है भूमि के क्षरण हुए पोषक तत्वों को प्राकृतिक पोषक से ही उसे वापस लौटाया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से एक, दो और तीन ये तीनों कथन सही हैं। अनुसूचित जातियों का प्रतिशत भारत के किस राज्य में सबसे अधिक है? तो यहाँ पे परसेंट पूछा है तो प्रतिशत जो है सबसे ज़्यादा पंजाब में है। तो अर्थात कुल जनसंख्या का सबसे ज़्यादा जो परसेंट है एससी का, वह पंजाब में है।
नेक्स्ट, आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण वन कौन से होते हैं? तो आर्थिक दृष्टि से सबसे जो महत्वपूर्ण वन है वह उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है। यह जो है इमारती लकड़ियाँ इसी में पाई जाती हैं और ये वन जो लकड़ियाँ हैं ये काफ़ी मजबूत भी होती हैं। नेक्स्ट, भारत में सुनहरी क्रांति अर्थात गोल्डन रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? तो सुनहरी जो क्रांति है यह बागवानी से संबंधित है, जिसे हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। नेक्स्ट, नृसिंह की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ पाई गई है? तो नृसिंह की सबसे ऊंची जो प्रतिमा है यह दुधई ललितपुर में प्राप्त हुई है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ को सतसहस्री नाम से जाना जाता है? तो सतसहस्री नाम से महाभारत को जाना जाता है। नेक्स्ट, प्राचीन भारत में किसने शल्य उपकरणों का उत्कृष्ट विवरण दिया है? तो शल्य उपकरण से तात्पर्य है जो कि सर्जरी करने में जो उप, उपकरण कार्य में आते हैं तो उनका जो विवरण है वह सुश्रुत के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट, भेड़ा घाट स्थित चौंसठ योगिनी मंदिर में योगिनियों की कितनी मूर्तियां सुरक्षित हैं? तो चौंसठ योगिनी मंदिर में कुल इक्यासी योगिनियों की जो मूर्तियां हैं वह अभी भी सुरक्षित हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी कालिदास की रचना नहीं है? तो इसमें से जो कालिदास की रचना है वह ऋतुसंहार है और मालविकाग्निमित्रम है, जबकि इसमें किरातार्जुनीयम और मृच्छकटिकम जो है यह कालिदास की रचनाएं नहीं हैं। तो इस प्रकार से दो और तीन यही कालिदास की रचनाएं नहीं हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मंदिर को पर्सी ब्राउन ने कला के विकास में एक ऐतिहासिक घटना बताया था? तो पर्सी ब्राउन ने ये जो तंजौर का बृहदीश्वर मंदिर है इसे कला के विकास में एक ऐतिहासिक घटना बताया था। नेक्स्ट, निम्न में से किस यूनानी इतिहासकार को इतिहास का जन्मदाता कहा जाता है या इतिहास का पिता कहा जाता है? तो इतिहास का जो जन्मदाता इसमें हेरोडोटस को कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट नरेश ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का जो निर्माण है यह कृष्ण प्रथम के द्वारा कराया गया था। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक कवि एवं संगीतज्ञ था जो कविराज अथवा कवियों के शासक के उपनाम से प्रसन्नता का अनुभव करता था, अर्थात वह कविराज के नाम से जाना जाता था। तो इसमें जो है कविराज के नाम से समुद्रगुप्त जो है जाना जाता था।
नेक्स्ट, निम्न में से वातापी के चालुक्यों के किस शासक ने ईरान के साथ कूटनीतिक संबंध बनाए थे? तो ईरान के साथ जो कूटनीतिक संबंध था चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय का था, अर्थात इसका जो संबंध था वह भारत से बाहर भी विस्तृत था। नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता कालीन किस नगर से हमें पीने योग्य जल के संरक्षण के साक्ष्य मिले हैं? तो जल के संरक्षण के साक्ष्य जो है सबसे ज़्यादा बेहतर अवस्था में ये धौलावीरा से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट, धर्म महामात्र की नियुक्ति जो है सर्वप्रथम किस भारतीय शासक के द्वारा की गई थी? तो धर्म महामात्र की जो नियुक्ति है वो सबसे पहले सम्राट अशोक के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और इसमें सही उत्तर बताइए कि कौन सा सही सुमेलित है। तो पहला है वैशेषिक दर्शन। तो वैशेषिक दर्शन के जो प्रतिपादक थे वह कणाद थे। सांख्य दर्शन के कपिल थे, योग दर्शन के पतंजलि थे और न्याय दर्शन के प्रतिपादक जो है गौतम थे। तो इस प्रकार से तीन चार एक दो एक, अर्थात पहला विकल्प सही है, तीन चार दो एक। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जैन ग्रंथ जैन भिक्षुओं के लिए नियमों का वर्णन करता है? तो इसमें से जो आचारांग सूत्र है यह आचरण के बारे में प्रावधान करता है, अर्थात जैन भिक्षुओं के द्वारा कौन से जो आचरण अपनाए जाएंगे उनका वर्णन इसी ग्रंथ में किया गया है, आचारांग सूत्र में। नेक्स्ट, सम्राट हर्षवर्धन का कौन सा अभिलेख है जो उसके स्वयं के हस्ताक्षर से युक्त है? अर्थात कौन से अभिलेख में सम्राट हर्षवर्धन ने स्वयं हस्ताक्षर किया है? तो यह जो है बांसखेड़ा का लेख है, इसमें उन्होंने स्वयं अपना सिग्नेचर किया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस शासक को सप्तम चक्रवर्ती कहा गया है? तो सप्तम चक्रवर्ती जो है यह कलचुरी नरेश कर्ण को कहा गया है, अर्थात कर्ण कलचुरी को कहा गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें से यह बताना है कि कौन सी घटना पहले घटित हुई थी। तो इसमें है पहला घाघरा का युद्ध। तो घाघरा का युद्ध जो है यह सबसे पहले घटित हुआ है उन्नीस पंद्रह सौ उनतीस में। अकबर का जन्म होता है पंद्रह सौ बयालीस में और चौसा का जो युद्ध है यह पंद्रह सौ उनतालीस में होता है।
जो कालिंजर अभियान होता है यह पंद्रह सौ इकतीस में होता है। तो इस प्रकार से अगर देखेंगे तो सबसे पहले पंद्रह सौ उनतीस में ये आता है, तो पहला नंबर पे ये हो गया। फिर पंद्रह सौ उनतीस के बाद पंद्रह सौ इकतीस में कालिंजर अभियान होता है, तो एक के बाद चार हो गया। फिर उसके बाद तीसरा आता है चौसा का युद्ध, जो कि पंद्रह सौ उनतालीस में होता है। और सबसे बाद में जो पंद्रह सौ बयालीस है यह अकबर का जन्म होता है। फिर दूसरे इस प्रकार से एक चार और तीन दो, एक चार तीन दो जो है यह तीसरे विकल्प में है और यही सही होगा कि जो इन घटनाओं का क्रम है इसके अनुसार। नेक्स्ट, सत्रह सौ इकसठ में होने वाले पानीपत के तीसरे युद्ध में पेशवा कौन था? तो जब पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था तो उस समय जो पेशवा थे वह बालाजी बाजीराव थे। नेक्स्ट, सुप्रसिद्ध साहित्यिक कृति किताब उल हिंद किसके द्वारा लिखी गई थी? किताब उल हिंद के जो लेखक थे वह अलबरूनी था। नेक्स्ट, पानीपत की काबुली बाग मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो पानीपत में जो काबुली बाग मस्जिद थी उसका निर्माण बाबर ने कराया था, जो कि प्रथम मुगल शासक था भारत में। नेक्स्ट, बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो यह बहुत बार एग्जामों पर कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि बीरबल का असली नाम क्या था। तो बीरबल का जो असली नाम था वह महेश दास था। नेक्स्ट, तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो जब तैमूर आक्रमण किया था तो उस समय जो दिल्ली का सुल्तान था वह नासिरुद्दीन महमूद तुगलक था। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सही उत्तर बताइए। तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा सही सुमेलित है। तो पहला है शाही पद अधिनियम। तो शाही पद अधिनियम जो है यह आया था अठारह सौ छिहत्तर में। दूसरा है भारतीय सिविल सर्विसेज एक्ट, तो यह आया था अठारह सौ इकसठ में। तीसरा है शारदा एक्ट, तो शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस में आया है, जो कि बाल विवाह को रोकने के लिए था। और चौथा है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, तो यह आया है उन्नीस सौ चार में। तो इस प्रकार से चार एक दो तीन अर्थात जो दूसरा विकल्प है यही सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है पिंडारी युद्ध, तो यह लॉर्ड हेस्टिंग के समय में हुआ था, सही है। और प्रथम अफगान युद्ध लॉर्ड ऑकलैंड के समय में हुआ था, ये भी सही है। सिंध का विलय जो है लॉर्ड एलेनबरो के समय में हुआ था, जबकि द्वितीय सिख युद्ध यह लॉर्ड हार्डिंग के समय में नहीं हुआ था। तो इस प्रकार से ये जो चौथा विकल्प है यही सुमेलित नहीं है।
नेक्स्ट, सती प्रथा किस नियम के द्वारा समाप्त की गई थी? तो सती प्रथा की जो समाप्ति थी तो वहाँ से जो नियम बनाया गया था तो उस नियम के सत्रहवें नियम के द्वारा इसे समाप्त किया गया था। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने इस वीडियो में UP PCSJ 2018 का GS वाला पेपर सॉल्व किया है और इसमें सारे जो उत्तर हैं वह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा दिए गए हैं और पूरी उम्मीद है कि यह वीडियो आपको आपकी तैयारी में थोड़ा सहायक ज़रूर साबित होगा। और आप हमारे और भी वीडियो को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।